दोस्तों स्वागत है आप सब लोगों का इस चैनल के एक और नए वीडियो में, उस वीडियो में जिसका नाम है भक्तोलॉजी, अंध भक्तों की शाखा, जहां पर हम जम करके इन चड्डीधारी चिंटुओं की वाट लगाते हैं, इनकी खटिया खड़ी करते हैं और साथ ही इनको कुछ खास टाइप का ट्रीटमेंट देने की कोशिश करते हैं। आज फिर से एक बार इस वीडियो के माध्यम से भारतीय जनता पार्टी का, इनके अंधभक्तों का, इनके IT cell का फेक प्रोपेगेंडा यहां पर आपके सामने एक्सपोज करने वाला हूं। भारतीय जनता पार्टी को पूरी तरीके से आज सुबह से एक झूठ चलाने की कोशिश करी जा रही है, उत्तर प्रदेश की जनता को बेवकूफ बनाने की कोशिश करी जा रही है और किस तरीके से वो कोशिश चल रही है वो सब आपको दिखाऊंगा और इनको एक्सपोज भी आपके सामने करके रखूंगा। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा। इस वीडियो को लेकिन शुरू करने से पहले आप सबसे एक गुजारिश, एक अपील करना चाहता हूं कि ये वीडियोस नहीं है, ये एक लड़ाई है भारतीय जनता पार्टी की आइडियोलॉजी के खिलाफ, इनके फांसीवाद के खिलाफ। तो अगर आप इस लड़ाई में मेरे साथ हैं तो नीचे दिए हुए लाइक के बटन को, सब्सक्राइब के बटन को और बेल आइकन को जरूर दबाइए, जिससे कि मुझे पता चल पाए कि आप लोग सच में इस लड़ाई में हमारे साथ हैं। अब बढ़ता हूं वीडियो की तरफ और आऊंगा आगे इस बात के ऊपर कि आखिरकार भारतीय जनता पार्टी ने क्या झूठ बोला और इनको एक्सपोज भी करूंगा। लेकिन उससे पहले जरा शुरुआत करना चाहता हूं मोदी जी के कल के भाषण से। कल मोदी जी काशी में गए और आपको तमाम जगह पर इसके ऊपर न्यूज देखने को मिली होगी। कल हमारे देश में चाहे जितनी भी बड़ी खबरें आई हों, जितने भी बड़े से बड़े मुद्दे हुए हों, लेकिन फिर भी गोदी मीडिया का मैटर ऑफ डिस्कशन यही था कि आखिरकार नरेंद्र मोदी काशी में गए हैं और वहां जाकर उन्होंने क्या-क्या बातें बोली हैं। कल मैंने इसके ऊपर एक वीडियो भी बनाया था जहां पर नरेंद्र मोदी के झूठों को एक्सपोज किया था एक-एक करके, लेकिन कुछ चीजें ऐसी है जो कल रह गई थी जिनके बारे में मैं आज बात करना चाहता हूं, शुरुआत ही वहीं से करना चाहता हूं। तो सबसे पहले गोदी मीडिया ने कल जो प्रोपेगेंडा चलाया, कल जो पूरी इमेज बनाने की कोशिश करी कि नरेंद्र मोदी काशी गए हैं और उसके बाद एक फेक इमेज, इमेज बिल्डिंग करने की कोशिश करी गई, उस इमेज बिल्डिंग के चक्कर में गोदी मीडिया के इन गधों ने एक ऐसा कारनामा कर दिया, एक ऐसा काम कर दिया जिसकी वजह से इन्होंने मोहर लगा दी इस बात के ऊपर कि हाँ, योगी और मोदी के बीच में एक बहुत बड़ा इशू चल रहा है, उन दोनों के बीच में बहुत बड़ी एक लड़ाई चल रही है। जी हाँ, बहुत दिन पहले इस चीज के ऊपर बहुत डिस्कशन हो रही थी, चर्चा हो रही थी, लेकिन कोई भी इस बात को श्योरिटी से नहीं बोल पा रहा था कि हाँ सच में इनके बीच में कोई इश्यूज हैं। लेकिन आज गोदी मीडिया की बदौलत, इन शाणे कौओं की वजह से इन्होंने ऐसा काम किया है कि ये खुद ही गू में जाकर गिर चुके हैं। इन्होंने खुद पूरी लड़ाई को एक्सपोज करके रख दिया। आपके सामने तीन स्क्रीनशॉट्स रखना चाहूंगा और इन तीन स्क्रीनशॉट्स के बाद अपनी ओपिनियन रखना चाहूंगा, आपको बताना चाहूंगा कि आखिरकार किस तरीके से इन्होंने मोहर लगा दी। पहला स्क्रीनशॉट देखिए, अमीश देवगन का शो, विपक्ष पर भारी मोदी योगी की जोड़ी क्वेश्चन मार्क। उसके बाद आपको दिखाना चाहूंगा एक और शो जी न्यूज का, जहां पर योगी मॉडल से यूपी विजय, योगी मॉडल से यूपी विजय की बात करी जा रही है। उसके बाद एक और शो आपको दिखाना चाहूंगा। इन सभी शोज में मोदी योगी की फोटो लगाई गई है। मोदी की फोटो थोड़ी बड़ी लगाई गई है जिसमें उनकी दाढ़ी से एक डब्लू बन रहा है और योगी की फोटो थोड़ी छोटी लगाई गई है। एक और शो जहां पर जी न्यूज का ही शो है, योगी पर विश्वास पूरा है विश्वास, और मोदी और योगी की फोटो लगाई गई है। अमन चोपड़ा का ये शो था। अब इन तीन फोटोज से, बीजेपी के अनऑफिशियल आईटी सेल की इन तीन फोटोज से हमारे को एक बात पूरी तरीके से क्लियर हो जाती है कि जिस बात के हम सब लोग कयास लगा रहे थे कि मोदी और योगी के बीच में सब कुछ ठीक नहीं है, एक लड़ाई चल रही है, मतभेद है, मनमुटाव है, उस चीज के ऊपर जहां पर हम लोग एक क्वेश्चन मार्क लगा के बैठे थे, वहां पर एक फुल स्टॉप लगा दिया है गोदी मीडिया ने, जहां पर यह बताने की कोशिश कर रही है गोदी मीडिया तमाम अपने कल के शोज में कि योगी और मोदी साथ-साथ हैं। अगर योगी और मोदी साथ-साथ होते और योगी और मोदी के बीच में कोई प्रॉब्लम हुई नहीं होती तो क्या गोदी मीडिया को एक क्लैरिफिकेशन देना पड़ता? यानी कि अपने ही बुने हुए जाल में ये लोग बुरी तरीके से फंस गए, उसमें ही उलझ करके रह गए। उसके आगे चल के आपको दिखाना चाहता हूं कुछ और तस्वीरें जो कल निकल करके आई मोदी के काशी के इस पूरे दौरे से। और मैं यकीनन इस बात को कहना चाहता हूं यहां पे कि नरेंद्र मोदी ने कल ओवर एक्टिंग करी है। वैसे तो ये एक्टिंग के गुरु हैं, एक्टिंग के चैंपियन हैं, लेकिन कल मोदी जी ओवर एक्टिंग कर गए। और मैं चाहता हूं कि नरेंद्र मोदी जी के ओवर एक्टिंग करने के लिए पचास रुपए यकीनन काटे जाएं। सबसे पहले आपको दिखाना चाहूंगा एक तस्वीर जो तमाम सोशल मीडिया पे वायरल हो रही थी और उस तस्वीर को छुपाने के लिए आज बहुत बड़ा कांड किया गया है। क्या है कांड, पूरी तरीके से एक्सपोज करके भी दिखा दूंगा, लेकिन पहले इस तस्वीर को देखिए स्क्रीन पर। पीएम मोदी के दौरे पे में पर्दा लगाकर छुपाई गई कमियां, प्रधानमंत्री के वाराणसी आगमन पर गड्ढों और गंदगी छुपाने के लिए लगाए गए पर्दे, स्वयंसेवकों की काली टोपी उतरवाने की पर भी हुई कहासुनी। यानी कि जगह जगह गड्ढों के ऊपर, जगह जगह नालियों के ऊपर, जगह जगह जो गंदगी फैली हुई थी उसके ऊपर सफेद चदरें ढकने का काम किया गया। और आप एक वीडियो भी देख रहे होंगे साइड में इस टाइम पे चलती हुई, जहां पर गड्ढों को सफेद चद्दर से ढका गया। ये आखिरकार क्या है, मैं आपको बता देना चाहता हूं। ये गुजरात मॉडल है जो अब यूपी में भी नरेंद्र मोदी अप्लाई कर चुके हैं। आपको अच्छे तरीके से याद होगा जब नमस्ते ट्रंप हुआ था पिछले साल, जिसकी वजह से कोरोना हमारे देश में आया, आप कैसे भूल सकते हैं। उस नमस्ते ट्रंप के टाइम पर गरीबों को छुपाने के लिए दीवारें खड़ी कर दी गई थी, चद्दरें लगाई गई थी, तंबू कनात लगाए गए थे। उसी तरीके से वही गुजरात मॉडल आज उत्तर प्रदेश में लागू करा जा रहा है। इसी के साथ एक और बात आपको याद दिलाना चाहता हूं, गड्ढा मुक्त सड़कें, ये उत्तर प्रदेश सरकार का सबसे पहला प्रण था जब ये लोग सरकार में आए थे 2017 में। 2017 से 2021, साढ़े चार साल हो गए और इनके गड्ढे अभी तक नहीं भरे। आखिरकार ये लोग अपने आप में कितने बड़े गड्ढे होंगे, इससे ये बात पूरी तरीके से साबित हो जाती है। और काशी वो जगह है जो कि प्रधानमंत्री का अपना संसदीय क्षेत्र है। अगर वहां पर भी सरकार का पहला, योगी सरकार का पहला वादा पूरा नहीं करा गया है, तो बाकी के यूपी का की क्या हालत होगी ये तो आप अच्छी तरीके से समझ ही सकते हैं। कोर्ट, अदालतें लगातार ये कहती हैं कि यूपी की स्वास्थ्य व्यवस्थाएं और यूपी में अलग-अलग चीजें जो हैं ऑलरेडी राम भरोसे बैठी हुई हैं और इसकी ही कहीं ना कहीं ये तस्वीरें जिनको ढकने का काम किया गया। अब एक वीडियो आपको दिखाना चाहता हूं और इस वीडियो को दिखा देखने के बाद आप भी यकीनन इस बात को बोलेंगे कि नरेंद्र मोदी के 50 रुपए काटे जाने चाहिए। जरा पहले इस वीडियो को देखिए, उसके बाद इस वीडियो के बारे में बात करेंगे।
जापान के रिश्ते हमारे लिए सामरिक रूप से भी, सांस्कृतिक रूप से भी और तकनीकी रूप से भी बहुत महत्वपूर्ण है। जिस तरीके से जापान से इस जो देखिए रिबन काटने जा रहे हैं, ये शुभारंभ, ये अभिनंदन भी है और प्रधानमंत्री जी भी शायद उतने ही प्रसन्न होंगे। समय से किसी चीज को पूरा करना, किसी, अ, संस्थान को समय से समर्पित करना बड़ी बात है। बधाई हो वाराणसी के लोगों को, उत्तर प्रदेश के लोगों को, प्रधानमंत्री जी रिबन काट के।
The Prime Minister cutting the ribbon, and also seen in the picture is the Japanese ambassador, Governor of UP, and the Chief Minister, Yogi Adityanath. Prime Minister taking stock of the situation, he'll be going through the gallery.
तो देखा आपने वीडियो, एक ऑडिटोरियम का एक इनॉग्रेशन किया जा रहा था, जापान एक ऑडिटोरियम बना रहा है काशी के अंदर, उसका इनॉग्रेशन किया गया, फीता काटा गया और फीता काटने के टाइम नरेंद्र मोदी ने आनंदीबेन पटेल को साइड में खड़ा किया और दूसरी तरफ से योगी आदित्यनाथ को भी पीछे से बुलाने का काम किया। नरेंद्र मोदी ने ये ओवर एक्टिंग करके साबित कर दिया अच्छे तरीके से कि उनके और योगी के बीच में क्या मैटर आखिरकार चल रहा है। और मुझे लगता है कि नरेंद्र मोदी अगर इस सारे के सारे दौरे पर, इस पूरे के पूरे भाषण में नरेंद्र मोदी योगी आदित्यनाथ की इतनी बढ़ चढ़ के तारीफें नहीं करते ना, तो डेफिनेटली इस पर सवाल नहीं खड़े होते। लेकिन क्योंकि नरेंद्र मोदी ने यहां पर इतनी तारीफें करी, कुछ लोग तो ऐसा भी बोल रहे थे कि योगी आदित्यनाथ को ट्रोल कर रहे हैं नरेंद्र मोदी ऑफिशियली, इतनी तारीफें करी, इतनी तारीफें करी कि उससे साफ ये चीज पता चल गई कि इन दोनों के बीच में सच में कोई ना कोई बड़ी टेंशन, कोई ना कोई बड़ा इशू चल रहा है। और इसी के चलते नरेंद्र मोदी ने यहां पर ओवर एक्टिंग भी करी, जिसकी वजह से उनके 50 रुपए जरूर काटे जाने चाहिए। तो ये तो था कल का पूरा मैटर, कल की पूरी भसूड़ी। अब मैं आपको आज की भसूड़ी दिखाना चाहता हूं। आज की भसूड़ी जहां पर समाजवादी पार्टी जो है वो बिल्कुल प्राइम फोकस पर है, वो भी भारतीय जनता पार्टी के द्वारा। भारतीय जनता पार्टी का ऑफिशियल आईटी सेल और साथ ही साथ अनऑफिशियल आईटी सेल आज पूरी तरीके से एक मैटर के ऊपर जुटे हुए हैं। आपको दिखाना चाहूंगा आपकी स्क्रीन्स के ऊपर आज का मैटर। सबसे पहले खबर में देखिए, कल मास्टर स्ट्रोक में शाम को यह चलाया गया, जहां पर बोला गया कि ब्रेकिंग न्यूज, आगरा में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए गए, समाजवादी पार्टी के प्रदर्शन के दौरान नारेबाजी करी गई और एक वीडियो शेयर किया गया। वीडियो क्या है आगे चल के आपको दिखाऊंगा, उसके साथ एक और वीडियो चल रहा है वो भी आपको चल के आगे दिखाऊंगा।
लेकिन ये लोग अपने ही जाल में कहीं ना कहीं गिर गए, अपने ही जाल में कहीं ना कहीं फंस गए। अभी आपको दिखाता हूं कैसे। अब इन्होंने ट्वीट करना शुरू करा। भारतीय जनता पार्टी का ऑफिशियल आईटी सेल और अनऑफिशियल आईटी सेल इस चीज के ऊपर पूरी तरीके से जुट गया और इन सारे के सारे ट्वीट्स में मैंने निकाला एक पैटर्न, आपके सामने रखना चाहता हूं आखिरकार क्या है ये पैटर्न। जरा देखिए। सबसे पहले Deepak chaurasia एक एक कांव कांव कौआ, जिसकी आवाज किसी कौए से कम नहीं है, उसके ट्वीट को देखिए। उसके बाद मैं आगे आपको पैटर्न बताता हूं। ट्वीट में इसने लिखा कि आगरा में समाजवादी पार्टी के प्रदर्शन में लगे पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे, एसपी ने दिए जांच के आदेश। उसके बाद आपको दिखाना चाहता हूं अगला ट्वीट जिसमें आपको कहीं ना कहीं एक पैटर्न नजर आएगा। अमित मालविया का ट्वीट, इनके झूठ की फैक्ट्री का हेड, उसका ट्वीट। कल आगरा में समाजवादी पार्टी के शहर अध्यक्ष वाजिद निसार के नेतृत्व में भाजपा के खिलाफ निकाली गई रैलियों में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए गए। अब एक चीज जो पैटर्न मैं आपको दिखाना चाह रहा हूं वो यहां पर यह है कि बार-बार समाजवादी पार्टी का पूरा नाम लिखा जा रहा है। क्यों लिखा जा रहा है? और ये इत्तेफाक नहीं, आगे देखिए आपको आगे भी समझ आएगी ये चीज। देखिए अगले ट्वीट्स में जहां पर फिर से यही पैटर्न देखा जा रहा है। गौरव भाटिया का ट्वीट जहां पर फिर से समाजवादी पार्टी का पूरा नाम लिखा गया और इसी चीज को, इसी बात को दोहराया गया। वैभव पवार, इनका पूरा ट्वीट समाजवादी पार्टी का पूरा नाम लिखा गया। उसके बाद बम्बा लाल दिवाकर, समाजवादी पार्टी का पूरा नाम लिखा गया। rubika liyaqat भी वही चीज लिखती है जो कांव कांव कौवा यानी कि Deepak chaurasia लिख रहा था, आगरा में समाजवादी पार्टी के प्रदर्शन में लगे पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे, और फिर से वही पैटर्न, समाजवादी पार्टी का पूरा नाम लिखा गया। अब मैं ये नहीं कह रहा कि वहां पर नारे लगे या नहीं लगे, इसके ऊपर एक जांच चल रही है और जांच के बाद ही रिजल्ट आएगा, सारी की सारी बात हमारे सामने आ जाएगी। लेकिन मैं यहां पर आपको एक पैटर्न दिखाना चाह रहा हूं और यह है झूठ का पैटर्न, जहां पर समाजवादी पार्टी बार बार पूरी तरीके से लिखा गया। जिस समाजवादी पार्टी को ये लोग सपा करके रेफर करते हैं उसको क्यों बार बार समाजवादी पार्टी लिखा गया? इसलिए लिखा गया क्योंकि इनको इस नाम का ट्रेंड चलाना है। बीस हजार ट्वीट जब किसी भी टर्म के हो जाते हैं तो उस चीज को अपने आप ट्विटर ट्रेंडिंग में डाल देता है और वही करने की कोशिश यहां पर करी जा रही थी। अब मैं आपको दिखाना चाहता हूं दो वीडियो। ये दो वीडियो किसने शेयर करी है, कहां से आई हैं, ये तो हमारे को नहीं पता है, लेकिन उसके बाद एक न्यूज आर्टिकल जरूर दिखाऊंगा जिसके बाद आपको ये झूठ का जो ट्रेंड है उसके साथ ही साथ ये जो वीडियो है कहीं ना कहीं इन दोनों को कनेक्ट करके आप समझ जाएंगे कि आखिरकार झूठ फैलाने की कोशिश कौन कर रहा है, कौन है ऐसे देश विरोधी ताकतें जो हमारे देश में अभी भी बंटवारा करने की कोशिशें कर रही हैं। जरा देखिए अपनी स्क्रीन पर इन दोनों वीडियो को।
जिंदाबाद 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 जिंदाबाद। देखो देखो कौन आया, देखो देखो कौन आया, भैया भैया जिंदाबाद, भाईजान जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद।
जिंदाबाद जिंदाबाद। समाजवादी पार्टी जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। समाजवादी पार्टी जिंदाबाद।
मैं पंकज, मेरा नाम पंकज ठाकुर है। मैंने कोई भी गलत नारे नहीं लगाए। मैंने चौधरी बाबू निषाद जी के लगाए, मुलायम सिंह यादव जी के नारे लगाए और मैंने अखिलेश यादव जी के नारे लगाए। मैंने कोई पाकिस्तान के नारे नहीं लगाए, क्योंकि पाकिस्तान के नारे क्यों लगाऊंगा? मैं ठाकुर आदमी हूँ, जन्मजात का ठाकुर आदमी हूँ, मैं ऐसी बातें क्यों करूंगा? मैं पा-, पाकिस्तान में जब पढ़ा बड़ा हुआ हूँ, जब मैं पाकिस्तान में रहता हूँ या पाकिस्तान की मैं बजाऊंगा? मैं अपने हिंदुस्तान में रहते हैं, हम हिंदुस्तान का खाते हैं, हिंदुस्तान की बजाएंगे। हम क्यों बजाएं पाकिस्तान का? हमारा कोई पाकिस्तान कोई रखा हुआ है क्या?
तो देखिए आपने दोनों वीडियो, पहली वीडियो जहां पर ऐसा लग रहा है कि एक शख्स पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगा रहा है। मैं इस चीज की कोई पुष्टि यहां पर नहीं कर रहा हूं, पुलिस इसकी जांच कर रही है, जांच पूरी हो जाए हमारे सामने सारा मैटर आ जाएगा। उसके बाद एक और वीडियो जारी करी गई जिसके बाद जिसमें दिखाया गया कि वही शख्स जो नारेबाजी कर रहा था वो ये कह रहा था कि मैंने कोई नारा नहीं लगाया और मेरा नाम फलाना फलाना पंकज सिंह है, मैं एक राजपूत हूं, फलाना और ढिमकाना हूं, और मैंने अखिलेश यादव के पक्ष में नारे लगाए, मुलायम सिंह यादव के पक्ष में नारे लगाए, लेकिन पाकिस्तान के पक्ष में कोई भी नारा नहीं लगाया। अब ये दोनों वीडियो कहां से आई हैं और किसकी ये वीडियो है, इस आर्टिकल से ये बात पूरी तरीके से सिद्ध हो जाएगी, साबित हो जाएगी। जरा देखिए अपनी स्क्रीन पर आर्टिकल दैनिक जागरण का, आगरा में सपा के जुलूस में गूंजा पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा, वीडियो वायरल, मची खलबली। इसी आर्टिकल के अंदर एक चीज हाईलाइटेड करके मैं आपको दिखाना चाहता हूं, जहां पर जिसमें आगरा के महानगर अध्यक्ष ने साफ-साफ स्टेटमेंट दिया है और ये बात बोली है, आर्टिकल में छपी हुई, आपको स्क्रीनशॉट दिख रहा होगा अपनी स्क्रीन के ऊपर, कि इस आदमी की जिसने नारे लगाए उसकी पहचान कर ली गई है। वह सुल्तानगंज की पुलिया निवासी पंकज सिंह है, वह सपा का कार्यकर्ता नहीं है। एसपी सिटी को उसके खिलाफ कार्रवाई के लिए लिखा गया है। यानी कि समाजवादी पार्टी के जो महानगर अध्यक्ष हैं आगरा के, वो ये बात साफ-साफ लिख रहे हैं और कल ही उन्होंने स्टेटमेंट जारी कर दिया था कि ये आदमी समाजवादी पार्टी का कार्यकर्ता नहीं है और एसपी सिटी को लेटर लिखकर इस आदमी ने इस आदमी के खिलाफ कार्रवाई करने की भी गुजारिश करी गई थी। लेकिन गोदी मीडिया के वो झूठे और बीजेपी आईटी सेल के वो झूठे लोग जो एक पैटर्न के साथ चल रहे हैं, वो लोग आपको इस स्टेटमेंट के बारे में नहीं बताएंगे और इसी से इनके मंसूबों की कहीं ना कहीं क्लैरिटी हमारे को मिल जाती है, हमारे को समझ आ जाता है कि आखिरकार इन देश विरोधी लोगों के असली मंसूबे क्या हैं। अब दोस्तों यहां पर मैंने आपके सामने सच्चाई को रखने का काम किया फैक्ट्स के और लॉजिक्स के बेसिस पर। अब आपका यहां पर दायित्व, रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि इस खबर को आगे उत्तर प्रदेश में और देश में जन जन तक पहुंचाने का काम करें, जिससे कि आने वाले उत्तर प्रदेश के चुनावों में उत्तर प्रदेश की जो जनता है वो इन झूठ के जाल में ना फंसे और उत्तर प्रदेश के विकास के बारे में बात करें, मुद्दों के बारे में बात करें। अभी के लिए इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। मुलाकात होगी आप सब लोगों से अगली वीडियो में।